दीदी हमें स्वर संधि तो बहुत ही अच्छी तरह समझ में आ गई पर आपने कहा था कि हमें व्यंजन संधि बताएँगी आप।
हम्म। लेकिन उससे पहले हमें बताइए कि हिंदी वर्णमाला में व्यंजन होते कितने हैं?
तैतीस।
तैतीस।
बिल्कुल अच्छे से आपको आती है इसका मतलब। कौन कौन से होते हैं राहुल, आप बताइए।
क ख ग घ अंगा।
और आपको पता है का से लेकर अंगा तक जो पाँच वर्ण यानी अक्षर होते हैं, इनको हम कौन सा कहते हैं, क्या वर्ग कहते हैं?
का
का।
का वर्ग, यानी जो का शुरुआत करता है उसी के नाम से पाँचों अक्षर उस वर्ग के कहलाते हैं। इसके आगे कौन से होते हैं?
च छ ज झ ञ।
और ये किस वर्ग में आएँगे?
च वर्ग।
च
बहुत अच्छे। आप बताइए विनिशा,
ट ठ ड ढ अण।
ये कौन सा वर्ग हुआ?
ट।
ट।
बहुत अच्छे। आप बताइए,
ता थ द ध न।
और ये कौन सा वर्ग कहलाएगा?
ता।
ता।
ता वर्ग, क्योंकि इसका पहला अक्षर ता है। इसके अलावा बताइए, आप बताइए साक्षी।
प फ ब भ म।
पापा बाबा माँ, ये कौन सा वर्ग है?
प।
प वर्ग।
पा वर्ग। और फिर
य र ल व श।
ये कहलाते हैं अंतस्थ वर्ग।
अंतस्थ व्यंजन।
और
श ख श ख
ज़ोर से बोलो बेटा,
श ख श ख
सा हा, है ना? और ये कौन से कहलाते हैं साक्षी वर्ण? ऊष्म वर्ण, है ना?
ऊष्म
और इसके अलावा संयुक्त अक्षर होते हैं तीन, वो कौन से होते हैं?
छत्रंग
चतुरंग।
बिल्कुल अच्छे। तो ये जो व्यंजन होते हैं, जब आपको बताया था स्वर संधि में हम स्वर का स्वर से मेल होता है, जब व्यंजन वर्ण में दो शब्दों में किसी व्यंजन वर्ण का किसी व्यंजन या स्वर वर्ण से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। यानी शब्द के एक तरफ़ व्यंजन हो और दूसरी तरफ़ या कोई व्यंजन वर्ण हो या कोई भी स्वर हो, दोनों ही स्थितियों में जो इस व्यंजन वर्ण में परिवर्तन होगा उसको हम व्यंजन संधि कहते हैं। ठीक है ना? अब व्यंजन को उसमें कोई स्वर नहीं है, इसका पता लगाने के लिए कैसे पता चलता है कि उस वर्ण के नीचे क्या लगा होता है?
हलंत।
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 ठीक है, जैसे इस उदाहरण में देखिए, उत धन लेख, क्या लिखा हुआ है?
उत धन लेख।
और इस ता में कोई स्वर नहीं है, कैसे पता चल रहा है? क्योंकि ता में हलंत है, इसका मतलब ता में कोई भी स्वर नहीं है।
हलंत है।
इस व्यंजन वर्ण यानी ता वर्ण का जब हम इस लेख में जो ए है इस स्वर से मेल हो रहा है तो क्या हो गया है? ता आने पर ये क्या हो जाता है?
उल्लेख।
उल्लेख हो जाता है।
उल्लेख।
आया समझ में?
जी।
तो व्यंजन संधि किसे कहते हैं? जब किसी व्यंजन वर्ण का किसी व्यंजन या स्वर वर्ण से मेल होता है तो उसके बाद जो परिवर्तन होता है उसको हम व्यंजन संधि कहते हैं। अब इसके कई प्रकार होते हैं और ये सारी संधियों में क्या ज़रूरी होता है? एक तरफ़ यानी पहले शब्द के अंत में क्या होना चाहिए? व्यंजन वर्ण होना चाहिए। यानी व्यंजन वर्ण कैसे पहचानेंगे कि उस तरफ़ जो भी अक्षर हो उसके नीचे क्या लगा होना चाहिए?
हलंत।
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 तभी वो स्वर रहित होगा, तभी वो पूरा व्यंजन वर्ण होगा और उसका जब किसी स्वर या व्यंजन वर्ण से मेल होता है वहाँ पर हम व्यंजन संधि कहते हैं उसको।
अब इसका जो पहला भेद होता है, जब वर्ग के पहले वर्ण, अभी आपको वर्ग बताया ना, क वर्ग, च वर्ग, ता वर्ग, इस तरह पाँच वर्ग होते हैं। जब वर्ग के पहले वर्ण के बाद कोई स्वर या किसी वर्ग का तीसरा और चौथा वर्ण आता है तो पहला वर्ण अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाता है। कैसे? फिर से समझो, जब वर्ग के पहले वर्ण के बाद, पहला वर्ण क्या हुआ? जैसे का हो, ता हो, पा हो या टा हो, जो पहला वर्ण है ना, जिससे शुरू होता है कोई भी वर्ग, उसके बाद अगर दूसरी तरफ़ कोई भी स्वर आ रहा है या किसी वर्ण का तीसरा और चौथा अक्षर, यानी का में तीसरा चौथा अक्षर क्या आता है का वर्ग में? गा या घा।
घ।
तीसरा चौथा अक्षर क्या हुआ? गा और घा।
ग या ख।
अगर वो आता है तो जो का है, जो पहला वर्ण है, वो अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में बदल जाता है। यानी का अगर हुआ तो वो तीसरा अक्षर क्या होगा?
ख।
ख ग।
ख।
गा।
ग।
क, ख, गा।
ग।
तीसरा अक्षर क्या हुआ?
ग।
ग।
गा।
ग।
तो अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में बदल जाता है। आया समझ में? पहला वर्ण अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में कब बदलता है? जब दूसरी तरफ़ किसी भी वर्ग का तीसरा या चौथा अक्षर हो या कोई भी स्वर हो। आया समझ में? चलो इसको कुछ उदाहरण द्वारा देखते हैं। अब ये देखिए, ये पहले बताइए, ये देखिए दिक धन गज। अब ये का कौन सा अक्षर है? किस वर्ग का अक्षर है?
क वर्ग।
क वर्ग।
कौन सा अक्षर है?
क
का वर्ग।
का पहला अक्षर।
पहला। क
का वर्ग का का शुरुआत यही होती है ना? तो का वर्ग का पहला अक्षर है का हलंत। धन गज। अब ये गा कौन सा अक्षर हुआ?
तीसरा।
तीसरा।
तीसरा अक्षर। किस वर्ग का?
क वर्ग।
का वर्ग।
का वर्ग का ये तीसरा अक्षर है। तो जब हमने क्या उसमें पढ़ा था परिभाषा में अभी कि जब किसी वर्ग के पहले अक्षर के बाद किसी भी वर्ग का तीसरा या चौथा अक्षर अगर आता है तो पहला अक्षर अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में बदल जाता है। यानी ये का हलंत किसमें बच गया, बदल गया?
ग।
ग हलंत में।
ग हलंत।
इसलिए क्या बन गया?
दिग्गज।
दिग्गज।
दिग ग
का की जगह क्या बदल गया?
ग।
गा।
ग।
गा हलंत आ गया। आया समझ में? इसी तरह ये उदाहरण देखिए। दिक धन अंबर। यहाँ पे का वर्ग का पहला अक्षर है का, है ना? इस तरफ़ अंबर में क्या है?
अ।
अ।
आ आ क्या है?
पहला
लचर
आ क्या है?
स्वर। स्वर।
स्वर है।
स्वर।
आ स्वर है।
स्वर है।
स्वर।
और हमने उसमें पढ़ा था कि पहले अक्षर के बाद अगर कोई स्वर आता है तो भी क्या होता है? का यानी पहला अक्षर अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में बदल जाता है। इसका मतलब क्या हुआ? दिगंबर। गा पूरा कैसे हो गया? क्योंकि ये आ स्वर उसमें मिल गया तो दिग का हलंत की जगह गा हलंत हो गया। धन आ। तो क्या बन गया? गा पूरा हो गया हो गया दिगंबर।
दिगंबर।
गंबर।
दिगंबर।
आया समझ में?
या।
अब इस उदाहरण के बारे में बताइए। साक्षी क्या लिखा है?
सत।
धन,
वाणी।
ये ता किस वर्ग का पहला अक्षर है?
त वर्ग।
ता वर्ग का, बिल्कुल ठीक। और इधर ये क्या है? व।
व।
वा किस वर्ग का अक्षर है?
या र ल व व वर्ग।
वा, है ना? वा, य,
य वर्ग।
य
यानी अंतस्थ वर्ण है, ठीक है? तो क्या हुआ? सत वाणी।
वाणी।
तो ता अपने ही वर्ग के किस अक्षर में बदल गया है?
द
द,
तीसरे अक्षर तीसरे
तीसरे अक्षर।
तीसरे अक्षर में।
अक्षर में।
ता, थ, द.
The.
तो दा तीसरा अक्षर हुआ तो ता अपने ही वर्ग के, किसी और वर्ग में नहीं, अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में बदल जाता है।
में बदल जाता है।
है ना? हाँ। समझ में आया? अब इस उदाहरण में देखो, जगत धन ईश, यहाँ पर भी देखो, ता हलन ता वर्ग का पहला अक्षर हुआ, धन इसके बाद कोई स्वर आ रहा है, तब भी यही परिवर्तन हो रहा है कि ता अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में बदल रहा है।
ईश। स्वर।
तीसरा अक्षर क्या हुआ?
The.
जग गा।
ग।
नहीं,
The.
दा।
The, ता, था, द.
ध।
तो जगत की जगह जगद और उसमें ई जुड़ गया, ईश, जगदीश हो गया।
दीश। ईश। जग।
आया समझ में? इसको हम एक नाम से भी पहचानते हैं, इसको हम तृतीय अक्षर संधि कहते हैं। तृतीय अक्षर का मतलब कि अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में बदल जाता है। आ गया समझ में? अब हम इसके दूसरे नियम में जा रहे हैं। दूसरा नियम क्या है कि जब किसी वर्ग के पहले अक्षर के बाद किसी वर्ग का पांचवा अक्षर आ जाता है, ठीक है, यानी पहले वर्ग उस शब्द के अंत में कौन सा अक्षर हो? किसी वर्ग का पहला अक्षर हो, और दूसरे शब्द के आरंभ में क्या हो?
उसी वर्ग का आखिरी है।
पंचम अक्षर हो, पांचवा अक्षर हो, आखिरी अक्षर हो, तो पहला अक्षर अपने वर्ग के पाँचवें अक्षर में बदल जाता है।
पंच।
इसको भी हम पंचमाक्षर संधि कहते हैं। जैसे कि तुम्हें नाम से ही पता चल रहा, पंचम अक्षर पहले की जगह पांचवा अक्षर आ रहा है, उसी वर्ग का पांचवा अक्षर आ जाता है। इसको हम कौन सी संधि कहते हैं?
पंचम
पंचम अक्षर।
पंचमाक्षर संधि। नियम क्या है कि जब किसी भी वर्ग के पहले अक्षर के बाद हमारे उसको हम पाँचवें अक्षर में बदल देते हैं तो वो पंचमाक्षर संधि होती है। जैसे ये देखो, जगत धन नाथ। अब ना क्या है?
उसी के त वर्ग का पाँच।
किस वर्ग का कौन सा अक्षर है? वर्ग बताइए,
त वर्ग का पांचवा।
कौन सा अक्षर है?
पांचवा।
पांचवा अक्षर है, ठीक है ना। और ये किसके बाद आ रहा है?
त
ता के बाद।
ता क्या है?
त हलंत है।
हलंत।
ता हलंत किस वर्ग का अक्षर है?
त वर्ग।
ता वर्ग का।
कौन सा अक्षर है?
पहला।
पहला।
पहला अक्षर।
पहला अक्षर है। तो ता वर्ग का पहले अक्षर के बाद जब ये ना यानी पंचम अक्षर आ रहा है तो ता क्या हो जाएगा? अपने ही वर्ग के पाँचवें अक्षर में बदल जाएगा।
ना। बदल जाएगा।
तो ता था दा धा ना, ना हुआ ना पांचवा अक्षर, तो क्या हुआ?
ना। ना।
जगन्नाथ। ता की जगह ना लग गया।
ना।
अब ना हलंत को जब हम लिखेंगे तो क्या हुआ? आधा ना लिखेंगे इस तरह से, है ना।
आधा
जब उसे लिखते हैं हलंत वाले अक्षर को तो वो इस तरह से लिखा जाता है, लिखा जाता है ना। तो जगन्नाथ क्या बन गया?
ना।
जगत नाथ की जगह जगन्नाथ आ गया।
जगन्नाथ।
अब इस उदाहरण को बताइए, आप बताइए विनिशा क्या लिखा है?
उत।
धन,
नति।
ठीक है। ता क्या है? किस वर्ग का अक्षर है? ता वर्ग का पहला।
त वर्ग का
और न?
त वर्ग का पांचवा
पांचवा अक्षर।
बिल्कुल ठीक। तो उत धन नति भी यहाँ पर ता किसमें बदल गया? ना में और ये बन गया उन्नति।
उन्नति।
आया समझ में ना? अब ये भी देखिए उत धन नयन। ता हलंत ता वर्ग का पहला अक्षर हुआ। इस और ये ना अपने वर्ग का पांचवा अक्षर है।
अक्षर।
तो ता अपने ही वर्ग के पांचवें अक्षर में बदल गया इस तरह से ये बन गया उन्नयन।
नयन।
उन्नयन।
आ गया समझ में ठीक से?
हाँ दीदी।
जी दीदी।
ठीक से आया ना?
हाँ।
जी दीदी।
अब इसका एक और नियम होता है उसमें हम कहते हैं जब ता होता है ता जानते हैं ना? ता वर्ग का पहला अक्षर यानी ता के बाद ला आता है। इसका मतलब पहले शब्द के अंत में ता हलंत हो और दूसरे शब्द के आरंभ में अगर ला हो यानी ला से शुरू हो रहा हो शब्द तो ता ला में बदल जाता है। ता किस अक्षर में बदल जाता है?
ला।
ला।
ला में बदल जाता है। कैसे? इसको भी हम उदाहरण द्वारा देख लेते हैं। जैसे तत् धन लीन।
ली।
अब त के बाद इधर क्या अक्षर है?
ल।
ल।
तो ये ता किसमें बदल जाएगा?
ल।
ला में।
ल।
ला में। और शब्द बन गया
ततलीन।
तल्ली।
तत्लीन नहीं क्या बना?
तल्ली। तल्ली।
तल्लीन।
तल्लीन। यानी ता बदल गया ला में
या ल।
ल।
ला हलंत में। तो यहाँ हमने आधा ला लिख दिया तल लीन बन गया।
लीन।
ठीक है ना? समझ में आया?
जी दीदी।
ये पढ़िए बताइए विनिशा क्या है?
उत धन लेख।
हम्म कैसे ये उल्लेख हो गया?
क्योंकि त के बाद ल आ रहा है।
हम्म जब ऐसा होता है तो क्या होता है?
तो त अपने तो त ल में बदल जाता है।
बिल्कुल अच्छे। और इस तरह से उत धन लेख क्या बन जाएगा? उल्लेख
उल्लेख।
उल्लेख।
बन जाएगा। अब ये बताइए आप बताइए साक्षी।
उत धन लास क्योंकि ता हलंत है और ता के दूसरे अक्षर दूसरे शब्द के पहले अक्षर ल है तो ता अपने आप को ला में बदल लेगा।
हम्म दूसरी तरफ़ ला है।
ता हलंत है तो ता ला हो जाएगा ला हलंत तो ला और लास बन जाएगा।
हम्म हम्म बिल्कुल ठीक। उत धन लास क्या बन जाएगा? उल्लास।
उल्लास।
ठीक है तो ये हमारे व्यंजन संधि के नियम होते हैं। हम्म तो साक्षी अब आप बताइए कि व्यंजन संधि किसे कहते हैं?
जब किसी व्यंजन के बाद कोई स्वर या उसके व्यंजन वर्ग आए तो उनके मेल से जो परिवर्तन होता है उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं।
बिल्कुल ठीक लेकिन आपने एक गलती की वर्ग नहीं आए वर्ण आए वर्ण माने अक्षर है ना? अच्छा अब आपसे हम कुछ शब्द पूछते हैं उसके आप लोग भेद वो विच्छेद करके बताइए। जैसे तत्भव बताइए।
तत् भव।
तद्भव मैंने तो उसका विच्छेद ही बता दिया। तत् धन भव क्या होगा?
तद्भव
तद्भव।
कौन सी संधि होगी ये?
तृतीय अक्षर संधि।
कैसे?
क्योंकि जब तत् में पहले अक्षर पहले अक्षर जब ता आ रहा है तो ता हलंत है और ता ही अपने वर्ग के तीसरे
हम्म।
तीसरे।
अक्षर में बदल रहा है।
हाँ बिल्कुल अच्छे से। और पंचमाक्षर संधि का कोई उदाहरण बताएँगे आप लोग?
वंगमय।
वांग में वाक धन मय।
मैं।
मैं।
यानी आपको अच्छे से समझ में आ गया ना? तो अगली बार आप लोगों को हम संधि के और प्रकार और उदाहरणों के बारे में बताएँगे।